हलो दोस्तों कैसे हो आप लोग उम्मीद करता हूँ ठीक होंगे फिर से लेके आ चुका हूँ नया है रिक्रूमेन जो की आया है टाटा इंस्ट्यूट और फांडमेंटल रिसर्च की तरफ से जहां पे रिक्रूमेन किया जा रहा है क्लार्क एंट सिकुरिटी काट के उपर त क्रेंट पास करके किसгоत हैं यहां पर अप्लिकेशन कर शकर do नेंवाला हूँ तो देखते रहेगा फूरा वीडियो लास्त अक आप लोग को हारे एक जानकर यहांowe मैं देने वाला हूँ यहां पहरी यहां पर यहां पर ओपीशिएल चो नोिटिफिकेशन मैं डाउओड़ चुका हूँ clearly यह जो नोटिफिकेशन है जहां पर सब कुछ बता दिया जा रहा है दोस्तों आप लोग को बताना चाहूंगा अगर आप लोग डेली जॉप पाना जाते हो then you must visit our official website www.studywithshowbic.com जाहँ पर आप लोग अप्लिकेशन कर सकते हो फार्च जो पोस्ट यहां पर Clark and security पोस्ट के निकलकर आया है Clark के जितनी फुस्ट है total जो है six vacances निकलकर आया है जाहँ पर आप लोग देखोगे तो Clark के लिए Unreserved के लिए एक निकलकर आया है OBC के लिए है PWD and EWS के अंडिडेट के लिए वैकांसिस निकाल के आया है जाब इस सीकुरिटी गाट के लिए भी एक वैकांसिस निकाल के आया है अगर आप Clark Unreserved Category के लिए अप्लिकेशन करना चाहते हो तो मैक्सिमाम जो है 28 यर्स तक अप्लिकेशन कर सकते हो Clark A के लिए फिर से जो Clark OBC के लिए अगर Clark A के लिए अप्लिकेशन कर देओ तो आपको 31 यर्स तक आप लोग यहाँ पे अप्लिकेशन कर सकते। Clark A के लिए जो PWD пит quality application करना चाहता है वो लोग 38 years ताग application कर सकते Clark A जो EWS के हैं उनके लिए आप लोग 28 years ताग आप लोग यहाँ पर application कर सकती हो exp गार्ड के लिए 28 years ताग आप लोग यहाँ पर application कर सकती हो यहां पर जो salary है clerk के लिए 39,761 and security card के लिए 31,329 रूपीज आपको पार्मान दिया जाएगा यहां पर application करने के लिए साथ-साथ आपका जो age reduction है आपको यहां पर मिलेगा अगर आप ACST है तो आपको 5 years के OBC के लिए 3 years and PWT candidate के लिए आपको यहां पर 10 years के age reduction मिलेगा अगर application करना चाते हो clerk के लिए तो आपको graduation में आपका कोई भी stream से आगर आप 50% marks लेके obtained कर चुके और qualify कर चुके दिन आप लोग application कर सकतो टाइपिंग में आपको थोड़ा बहुत आपको knowledge होना चाहिए आपके पास personal computer यूज करने के तरीका भी आपके पास होना चाहिए minimum one year के experience अगर है तो आपको clerk के लिए तो काज clerk के चितने भी काम होता है तो उनके उपर आगर one year के आपका experience है देन आप लोग यहाँ पर application कर सकतो तो यह था clerk के position अभी आप लोग को बताऊंगा security guard के लिए अगर कोई candidate security guard के लिए application करना चाहिए तो देन आपका जो है यहाँ पर जो यहाँ पर चाल के आया है 10 पास minimum three years के आपको defense cfpf और security वार के उपर आगर three years के minimum experience है तो आप लोग यहाँ पर application कर सकते हो यह certificate certificate civil defense training home guard इस तरह के उपर कोई भी आगर certificate है तो आप लोग भी application कर सकतो कंप्यूटर में काम करने के knowledge भी आपके पास होना चाहिए maximum 28 years तक आप लोग यहाँ पर application कर सकते हो अभी बात कर लेते हैं आगर candidate security card के लिए कोई male और female candidate application कर दो तो आपके पास physical fitness के लिए क्या क्या चाहिए जैसे की height चाहिए male candidate के लिए 165 चाहँ पर female candidate के लिए 157 चेस जो है 82-85 cm जहाँ पर female candidate के लिए यह जो है applicable नहीं है weight यहाँ पर नहीं बताया गया male and female दोनों का and eyesight जो है six and six naked eye vision for the both eyes would be six and nine and color recognized दोनों ही के लिए same होने वाला है physical जो efficiency test होने वाला है जहाँ पर 100 meter 16 minute for यहाँ पर फास्ट राउंड होने वाला है जहाँ पर 106 की me in six thirty minute के अंदर complete करना होगा जो की second round में short put जो की except female candidate के लिए यह नहीं है यहाँ पर except female candidate के लिए से भी सेम है seven and seven point two six kg 4.5 meter तक आपको लेके जाना होगा चीन आप जो है 30 years तक candidate eight to nine number चीन आप आपको देना होगा करना होगा 30 to 40 years के आसपर कोई application कर दो तो five to six push up के लिए 40 to 45 16 to 17 आभब 45 12 to 13 sit up आपको जो है 30 years के अंदर आप जो है 25 to 29 32 44 22 24 42 45 52 20 19 आभब 45 10 to 14 आपको जो है sit up आपको लागाना पड़ेगा application आपको online में करना होगा 5 जुलाइ 2022 से application शुरू हो चुका है application करने के लिए आपको online में करना होगा मैं आपको उसका detail दिखाऊंगा जिसका लास्ट टेर है 23 जुलाइ 2022 application करने के लिए आपके पास online application form के print out होना चाहिए आपका mother card और voter card आपका fan card, passport, bribing license में आगर कोई भी एक है तो आप लोग application कर सकते हो date of birth और प्रूब आप एड़ूप एड़ुवेशन सर्टिपिकेर, experience certificate इसके साथ two respectable person के contact certificate, cst, obc यह चाहिए आपके पास और यह सब कुछ आपको जो है आपका यहाप पर लेके जाना होगा application करने के लिए तो चलिए देख लेते हैं आप ही किस तरव से आप लोग यहाँ पर application कर सकते हो दोस्तों जैसे कि देख सकते हो मैंने यहाँ पर open कर चुका हूँ official website जहाँ पर clearly यहाँ पर दिया जा रहा है for the post of security guard clerk के लिए भी vacances निकल के आया है अगर कोई candidate application करना चाहते हो यहाँ पर pdf file है यहाँ से भी आप लोग चेक आउट कर सकते हो notification otherwise आप लोग इन और apply के उपर क्लिक करने के बाद आपका एक नया फॉर्म यहाँ पर open हो जाएगा तो आपको जो है new user के उपर क्लिक करके आपको account create करना होगा जैसे कि यहाँ पर देख सकते हो आपका name father name email id date of birth category password देखके आपको registration करना होगा and then आपका जो application form है यहाँ पर register हो जाएगा and then आप लोग को main form है आपको दिया जाएगा and then आप लोग वहाँ से application कर सकतो without any application fees you can apply for this post आप लोग को पूरा जान करे जो है यहाँ पर आप लोग को बता दिया है अगर आप लोग को और भी कुछ जान करे चाहे then comment कीजिए मैं उस comment का reply जाल जाल देने वाला हूँ thank you friend thank you for watching this video for more job update please please visit our official website www.studywithsovic.com चाहाँ पर आप लोग job update daily पास सकते हो thank you friend thank you for watching this video